Welcome back नाजरीन। नाजरीन ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है ब्रूसली ने। बहरूप सराय से आज ब्रूसली तशरीफ लेकर आए हैं। आइए उनसे कुछ बातें करते हैं।
ਨੀ ਹਾਮਾ ਨੀ ਹਾਮਾ ਨੀ ਹਾਮਾ।
ਭਲਾ ਹੋਵੇ।
जी ठीक है। वाह, पैंथर स्टाइल, वाह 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 वाह।
दीदार स्टाइल।
और दीदार स्टाइल नहीं, पैंथर स्टाइल है यार जी।
ऐसे
वाह वाह, बहुत अच्छी। ये ये वो है नहीं यार, नरगस स्टाइल।
नरगस स्टाइल।
ਛੇਤੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ।
स्ट्रेट ब्लास्ट भी करके दिखाएं।
स्ट्रेट ब्लास्ट, ये क्रो स्टाइल।
ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਗੋਡੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਏਗਾ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਮੇਗਾ ਸਟਾਈਲ ਕਰੇਗਾ।
अच्छा बैठे बैठे आप प्लीज।
नहीं प्लीज, स्ट्रेट ब्लास्ट तो दिखा देना।
ਐ ਮੇਗਾ ਸਟਾਈਲ।
ये क्या?
ਅਰੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਰੂਸਲੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਸਟੈਪ।
अच्छा, स्ट्रेट ब्लास्ट भी करके दिखा देना।
यार वो करके दिखा दें जो वो कह रही है।
ਐ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ ਨੀਲ ਕਰਾਈਆਂ ਨੀਲ ਕਰਾ।
वाह।
ਬਰੂਸਲੀ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਜਾਂਦਾ।
ਇਹ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ, ਇਹ ਬੁਝਿਆ ਕਿਹੜਾ ਹੈ?
जी कौन सा?
ਮਹਿਕ ਮਲਕ ਸਟਾਈਲ।
ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਬਰੂਸਲੀ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਕੀਤਾ ਹੈ।
ये ब्रूसली की कोई हजारवीं कॉपी है।
अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करें ना ब्रूसली तो ऐसा ही आता है।
ਬਰੂਸਲੀ ਦੀ ਮੰਨਤ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ Hoshyarian ਸ਼ੋਅ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਜਾਵਾਂਗਾ।
क्या?
ਸਿੱਖ ਚੌਫਾ ਮਈਆ।
रुमैया बता भैया, रुमैया बता भैया, मैंने दिल मैंने दिल तुझको दिया।
यार, एक सेकंड लगाया।
रुमैया भैया,
एक सेकंड लगाया ब्रूसली ने मकरान जाने में। अच्छा जी, ब्रूसली जो है, जो असल ब्रूसली था, हमारा मकसद तो हमेशा ये होता है।
ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆ ਕੀ ਕਾਪੀ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਆਇਆ ਖੁਦ ਆਮਦੀਦ।
अच्छा जी, हमारे शो में खुश आमदीद, हमें बहुत खुशी हुई।
ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮੈਂ ਜਾਪਾਨ ਤੋਂ ਪੈਦਲ ਆਇਆ।
जापान का तो आपकी जिंदगी से ताल्लुक ही कोई नहीं।
ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਵੀਰੇ ਉੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ। ਜਾਪਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਦਾ ਮੈਂ।
आप हैं सैन फ्रांसिस्को के, पैदा वहां हुए थे, लेकिन आपकी एनिसेस्ट्री जो है ना सारी, वो हांगकांग की है।
अच्छा, इसी वजह से जो प्योर चाइनीज कुंगफू के स्कूल थे वो उनको रखते भी नहीं थे।
जी हाँ, ये इनकी जिंदगी का अलमिया रहा कि जो कल्चरल फाइट स्टाइल्स हैं चाइना के, उनके जो स्कूल्स हैं वहाँ वो सिर्फ उन लोगों के लेते थे जो प्योर ब्रेड चाइनीज होते थे, जिनका खून प्योर ब्लड होता था, कि उनकी लीनेज के अंदर कोई भी गैर चाइनीज नहीं। तो इनके क्योंकि दादा जर्मन थे तो इनको कहीं दाखिला नहीं मिलता था, इनको ये भी बहुत गुस्सा था।
तो वो किसी की लगन, उसका टैलेंट नहीं देखते थे?
जी नहीं, वो नहीं देखते थे। ऐसे बहुत से उलूम होते हैं।
जिनमें लोग सेल्फिश हो जाते हैं कि वो कोशिश ये करते हैं कि मुझ तक ये रहे।
हम्म।
पहले अदवार में ये चीज़ बहुत ज़्यादा थी। अब तो जब से यूट्यूब आ गया है, आपने दुनिया की कोई भी चीज़ सीखनी है तो बड़े आराम से आप गूगल करते हैं उसको या यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं, उसके मुताबिक आप कर लेते हैं। लेकिन पहले अदवार के अंदर कोशिश ये की जाती थी कि बड़े उलूम को ख़ुद तक महदूद रखा जाए। और ये एक रीज़न है जो हुक्मात है बड़े जिनको वो कहते हैं नब्ज़ देख के सब बीमारियों का पता चल जाता था, उन्होंने इसीलिए बड़े बड़े स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ नहीं बनाई कि अगर बना देंगे, इस इल्म को फैला देंगे, लोगों तक पहुंच जाएगा तो हमें कौन पूछने आएगा।
जी,
और वैसे भी ये बड़ा मल्टी टास्कर आदमी था।
जी जी।
एक ही वक्त में ये डंबल भी उठाता था, टीवी भी देखता था और किताब भी पढ़ता था।
ਲੋ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਅੱਗੋਂ ਮੋਬਾਈਲ ਚੱਕ ਲਓ, ਇਹਨੂੰ ਬਰੂਸ ਲੀ ਦਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਪਤਾ।
मैंने हाथ हाथ भी नहीं लगाया।
ਇਹ ਕੱਢ ਕੇ ਤੂੰ ਰੱਖਿਆ, ਇਹ ਟਾਸਕ ਵੀ ਥਾ ਔਰ ਇਹ ਫਲਾਣਾ ਵੀ ਥਾ।
अच्छा, ब्रूस ली ने सिर्फ एक्टिंग ही नहीं की है, प्रोडक्शन और डायरेक्शन भी की है।
ਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਈਟ ਵਾਲੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਆ।
जी हाँ बिल्कुल।
ਜੈਕੀ ਚੈਨ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ, ਅਮਾਨਤ ਚੰਨ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਹੀ ਹੈ। ਆ ਜੈਟਲੀ ਇਹ ਸ਼ਕੀਲ ਚੰਨ, ਜੈਕੀ
जी जी, और दरमियान में शकील चंद कहाँ से आ गया?
ਕੋਈ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਫਿਲਮ?
ਹੈ ਜੀ, ਹੈ ਹੈ।
हाँ जी, वो भी बड़ा लड़ाका फनकार।
ਚੰਨ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ, ਮੁਖਤਾਰ ਚੰਨ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਮੁੰਡਾ ਹੈ?
ਮੁਖਤਾਰ ਚੰਨ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਖੁਦ ਮੁਖਤਾਰ ਹੈ।
चंद से याद आया कि विंग चंद स्टाइल का बड़ा आला खिलाड़ी था।
ये दानिश साहब जिसकी बात करें, ये कौन सा स्टाइल है?
ये विंगचन स्टाइल ये होता है कि बहुत करीब क्लोज क्वार्टर्स में जो बहुत क्लोज एनकाउंटर्स होते हैं उसमें आप लड़ते हैं। देखिए आम तौर पे जो बाकी फाइटिंग स्टाइल्स हैं ना, बॉक्सिंग है कुछ भी है, आप देखेंगे रिंग में एक दूसरे से दूर चले जाते हैं ओपोनेंट, फिर आते हैं पास, फिर पहलवान भी दूर चले जाते हैं, फिर पास आते हैं।
हाँ।
लेकिन ये जो स्टाइल है इसमें आप बहुत क्लोज रहते हैं अपने एनिमी के, बिल्कुल उसके बाजुओं की रेंज में और अपने बाजुओं की रेंज में उसको रखते हैं। जेटली की आपने फिल्मों में देखा होगा बहुत तेजी से बाजू चलाते हैं। आपको पता है ऐसा क्यों करता था?
क्यों?
इस फाइटिंग स्टाइल में जो आपका दुश्मन है ना वो आपके बहुत करीब होता है।
हाँ।
आपको पता है कि इतने करीब से लड़ने वाली फाइट क्यों करता था?
क्यों?
इसकी दूर की नजर खराब थी।
ਔਰ ਨੇੜੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹੋ ਹੀ ਹੈ।
अच्छा ये सही कह रहे हैं, इसकी बहुत मोटी ऐनक थी जो ये हर वक्त पहन के रखता था।
ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੇਮ ਆਪਣੇ ਦਫਾ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖੀ ਹੈ।
ਤੇ ਤੂੰ ਇੱਥੋਂ ਦਫਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ?
अच्छा, आप इसको ज्यादा परेशान ना करें, इसके पंच की जो फोर्स है वो 190 किलोमीटर पर आवर है।
ਉਹਨੂੰ ਕਸਮ ਚੁਕਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਇੱਥੋਂ?
ਵੀਰੇ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜੰਪ ਮਾਰਨਾ, ਤੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਵਾਲ ਵੀ ਪੁੱਟ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣੇ ਮੈਂ।
अच्छा इनका जो पंच था ना 190 किलोमीटर पर आवर वाला, उसमें इतनी ताकत थी कि आपको ऐसा महसूस होगा कि ट्रेन लगी आपके अंदर आके।
ਆਏ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੰਚ ਨਾਲ ਸਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਛੱਡਦਾ ਰਿਹਾ।
अच्छा इनका जो पंच था आपको पता है कितनी दूर से पंच मारते थे?
कितनी दूर से?
ਕਰੀ ਇੱਥੋਂ।
जी, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये एक इंच से पंच मारते थे और आदमी उड़ता हुआ दूर जाके गिरता था।
यकीन नहीं आ रहा कि ये आदमी एक घंटे के 275 डॉलर लेता था।
जी हाँ, ये ट्यूशन पढ़ाने के ना, फाइट सिखाने के, आज के दौर की बात करें ना आप, ये तो उस दौर में लेता था, आज के दौर के 1800 डॉलर्स पर आवर लेता था ये।
अभी
ओहो।
ये उस दौर का बिल गेट्स था।
<laughs> जी जी
ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਤੇ 5-700 ਵੀ ਦੇ ਗਏ।
जी। अच्छा,
ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਵੀ ਉਹਨੇ ਦੂਰੋਂ ਫੜਾਏ ਨੇ, ਫੜ ਲਿਆ।
पूरी दुनिया में जितना ब्रूसली ने अपना नाम बनाया, मार्शल आर्ट्स में किसी और को भी इतना फेम मिला?
मैं ये समझता हूं कि फेम की अगर आप बात करें, अगर बेंचमार्क आप फेम को बनाएं तो जैकी चैन को शायद ज्यादा मिला, उसको फिल्म्स भी ज्यादा मिली, बच्चा बच्चा उसको जानता है। इसको वक्त कम मिला। दो फिल्में इसकी, एंटर द ड्रैगन जो दोनों मशहूर हुई, गेम ऑफ डेथ, दोनों पॉस्टुमसली इसके मरने के बाद रिलीज हुई। कि अगर ये जिंदा रहता, मैं समझता हूं कि दुनिया में इतना मशहूर हीरो ना होता, एक्शन हीरो खास तौर पे।
हम्म।
उसकी वजह ये कि आपको पता है एंटर द ड्रैगन जो फिल्म आई थी उसमें एक सीन था जिसमें शीशे बहुत लगे होते हैं और ये फाइट, वो फिल्म इतनी बड़ी हिट हुई कि दुनिया में एक ट्रेंड है, उसको कहते हैं ऑफ स्पिन्स।
जी। हम्म।
अगर कोई फिल्म बहुत हिट हो जाती है तो उसके ऑफ स्पिन बनते हैं, यानी उसका एक कैरेक्टर उठाते हैं, उसको लेके एक नई फिल्म बना देते हैं।
हाँ जी।
जैसे जेम्स बॉन्ड है, उसके भी ऑफ स्पिन्स बनते हैं। इसी तरह आज तक जितनी फिल्में रिलीज हुई हैं, जितनी फिल्में हिट हुई हैं, सबसे ज्यादा जिस फिल्म की कॉपीज और ऑफ स्पिन्स बने वो बने एंटर द ड्रैगन के।
हम्म।
इतनी फिल्में आई उसके बाद और सबकी सब फ्लॉप हुई, सिर्फ वो एक हिट हुई। हालांकि आप देखें उनके नाम इस कदर Funny थे, एक आई एंटर द ड्रैगन अगेन, एक आई एग्जिट द ड्रैगन, एक आई एंटर, मैं आपको सही फिल्मों के नाम बता रहा हूं, एंटर द फैट ड्रैगन, एक आई exit the dragon enter the spider, एक आई exit the dragon enter the tiger.
ओ, ये तो बहुत Funny.
इतनी फिल्में आई और सबकी सब फ्लॉप हुई,
ਕਾਕਾ ਤੂੰ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਫਿਲਮਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ, ਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ।
सबकी सब फ्लॉप हुई, सिर्फ एक हिट हुई जिसमें ये खुद मौजूद।
और हारून,
ਸਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਾਲੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਾਲੀ ਫਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੋਈ,
ਅੱਛਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ
जी जी
ਬਰੂਸ ਲੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ 'ਚ ਫਾਈਟ ਕੀਤੀ, ਕਿਤਨੀ ਅੱਛੀ ਫਾਈਟ ਸੀ।
जी
ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ
ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਲਵਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ, ਇਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹਮਾਮ ਬਣਾ ਲਏ।
जी। अच्छा
अच्छा, ब्रूसली का असल फेम जो है ना, वो सिर्फ उनकी फाइट या जो उन्होंने फिल्म्स में काम किया वो ही नहीं है, इन्होंने कल्चर्स को ब्रिज भी किया आपस में।
जी बिल्कुल। और
चाइनीज कल्चर को अमेरिकन कल्चर में लेके आए और उन्होंने
फर्स्ट एशियन, फर्स्ट एशियन इस तरह के फाइटर थे जो अमेरिकन हॉलीवुड फिल्म्स के अंदर जो प्रोटैगनिस्ट बने, जिन्होंने एज अ हीरो परफॉर्म किया। उससे पहले सब रिजेक्ट कर चुके थे।
हाँ जी।
हम्म।
ये फिर गुस्से में वापस गए हांगकांग, इन्होंने वहां जाके दो तीन फिल्में बनाई और ये वहां पर इतने मशहूर हो गए, चाइनीज ज़बान की फाइटिंग फिल्मों में इतने मशहूर हो गए कि ये अपने चेहरे पे मास्क चढ़ा के खुद को छुपा के बाजार में फिरा करते थे, कोई पहचान ना ले। लोग पहचान लेते थे तो जान नहीं छोड़ते।
ਹਾਰੂਨ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਮੈਂ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਨਾਲ ਵੇਖਣਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਸਾ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ।
जी जी, अच्छा, thank you.
ਇਹ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਮੈਂ?
जी बिल्कुल, आप ठीक बोल गए।
ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਨਾ ਦੋ ਕੁ ਬੰਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਐਵੇਂ ਬੇਕਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ।
ਅੱਛਾ।
ਹੁਣ ਬਰੂਸਲੀ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਰਵਾ ਲਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ।
ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ੱਕ ਸੀ ਬਰੂਸਲੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ।
चोर की दाढ़ी में तिनका भाई।
ਹਾਰੂਨ ਸਾਹਿਬ।
जी जी।
ਸਾਡੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਰੂਸਲੀ ਆਇਆ।
यार कुछ मांगना मत यार।
ਕੋਈ 40 ਨੰਬਰ ਦਾ ਸ਼ੂ ਪਿਆ, 40 ਦਾ ਹੋ ਜਾ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਰੂਹ ਰੱਖ ਲਾਂਗਾ।
नाज़रीन, ये था आज का शो। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट शो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
Hoshyarian, Hoshyarian.